नमस्कार जरहट के इंदिमाब सभी के एक बार फिर से स्वागत है आईए जान लेती हैं 31 अगस्त को जन्मे व्यक्तिव के लिए कैसा रहने वाला है ये साथ मुलांग व्यक्ति के जन्म की तारिक होती है मुलांग 28 तारिक के आपका जन्म हुआ होगा उस तारिक का योग ये आपका मुलांग कहला है अगर आपका जन्म दिन एक तारिक से लेके नौ तारिक के बीच हुआ है तो आपका मुलांग के यही कहलाएगा वहीं अगर आपका दस तारीक से लेगे 31 तारीक के बीच में कभी भी हुआ हो तो आपका जो मुलांग के वे तारीकों का योग कहलाएगा जैसी कि आपका जनम दिने 31 तारीक को हुआ है तो आपका मुलांग चाहरे हैं आई जान लेते हैं आपका स्वभाव किस प्रकार से इस मुलांग से प्रभावी जाता है हिर्दे से उतार एवं सात्विक होते हैं जीवन में उधल्प होता लेवं अनि चित्ता सधे बनी रहती है सिच्छा में एक बार वैवधान अवश्यक आता है भाग विलंब 4, 8, 13, 2, 26 और 31 है और आपके लिए शुभ अंगे वे 4, 8, 18, 22, 45 और शत्तावन है और आपके लिए जो शुभ वर्च है होए 2020, 2021, 2024, और दोजार साथ हैं आपके श्रदेव सिरी गणीश हैं आप इनकी जाधा से जाधा आराद ना करें आपके लिए शुब रंग नीला काला और भूरा रंग हैं आपके लिए आगामी वर्ज की क्या कैसा फलता हैं इस वर्ज भाग के साहिक रहेगा योजनाव में सफलता मिलेगी आर्दिक दिष्टी से वर्ज अनकूल है भू संपत्ती में वृतिक अफसर हैं सत्रू आपके प्रास्त होंगे समाज में सम्मान बढ़ेगा परिवार में शुप कारे संपन होंगे मित्र इस्त्री में संतान प्रक्षे सुख मिलेगा सत्सुक्र की अनकूल इस्तिती विदी सफलता का रहेगा वेफसाय विस्तार से लाब में वृत्ती होगी किसी नए उद्धूग का प्रारब हो सकता है बैंक चिकसा सेनादी छेत्रों में सिवरत जातकों को अनुकूल स्थामत्रण प्रमोशन का भी लाब मिलेगा आपका इस साल भी स्वास्त के दिष्टी से बेह जाने इसी प्रकार से अपना भविश्यवल जान सके धन्यवाद